नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। टाटा स्टील की तरफ से बहुत बड़ी भर्ती निकल करके आई है, खास करके परमानेंट इंजीनियर बनने के लिए। जी हाँ, अगर आप भी टाटा स्टील में एज ए इंजीनियर बनना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। ए टू जेड मैं बात करूंगा, ये आ, मैं आपको क्लियर कर देता हूं। एम्प्लॉय वार्ड से लेकर के पूरे all over India plus Jharkhand, Orissa और सभी स्टेट के लिए भर्ती निकाली गई है, तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं रहिएगा। ऑल ओवर इंडिया के कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी है, कैसे सिलेक्शन होगा, क्या आपको स्टाइपेंड सैलरी मिलेगी, ए टू जेड हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट है भर्ती कहाँ से निकल करके आई है, तो ये टाटा स्टील, आ, पता है जमशेदपुर में इसका सबसे बड़ा प्लांट है। तो टाटा स्टील जमशेदपुर की तरफ से जूनियर इंजीनियर के पद पर ये भर्ती निकाली गई है। अब आप जूनियर इंजीनियर समझ सकते हैं कितना रेप्यूटेटेड जॉब है अगर आप टाटा स्टील में लगते हैं, और किसी सरकारी आ, मतलब जॉब से इसकी फैसिलिटी ज़्यादा बेहतर होती है, ठीक है। अगर इस लेवल में बात करें तो आ, पोस्ट है जूनियर इंजीनियर की, जिसको हम लोग जेट के नाम से जानते हैं और सभी परिचित हैं। इम्पॉर्टेंट है, और फॉर्म कब से चालू हो रहा है, तो फॉर्म 17 जनवरी 2023 से चालू हो चुका है। लास्ट डेट की बात करेंगे तो 28 जनवरी, मतलब आपके सामने 11 दिन का समय है। और ये जो हर डेट ना एकदम इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको रख लीजिएगा दिमाग में बैठा करके। 28 जनवरी को फॉर्म का लास्ट डेट होगा, 10 फरवरी को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, 19 फरवरी को आपका एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा। मतलब 19 फरवरी को आपका एग्जाम कंप्लीट हुआ, मार्च तक आपकी ज्वाइनिंग, मार्च या मुश्किल से आपको खींचेगा तो 2-3 महीना ज़्यादा ज़्यादा खींच सकता है ज्वाइनिंग के लिए। तो यहाँ तक आप क्लियर रहिएगा, एग्ज़ाम आपका 19 फरवरी को कंप्लीट हो जाएगा। अब बात करते हैं एजुकेशन, कौन कौन से ट्रेड वाले आवेदन कर सकते हैं, किसके लिए क्या एलिजिबिलिटी है। तो अगर मैं बात करूंगा तो डिग्री और डिप्लोमा, जी हाँ, अगर आपने बी बीटेक या फिर डिप्लोमा 3 साल का किया हुआ है, बीटेक 4 साल का किया हुआ है, दोनों लोग एलिजिबल हैं। ट्रेड की बात करेंगे तो मैकेनिकल वाले आवेदन कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, इलेक्ट्रिकल वाले हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन से अगर आपने किया हुआ है तो आप कर सकते हैं, मेटलर्जी वाले कर सकते हैं, सिरामिक और केमिकल इंजीनियरिंग दोनों कर सकते हैं। जी हाँ, सिरामिक और केमिकल इंजीनियरिंग है। उसके साथ ही साथ सिविल इंजीनियरिंग से अगर आपने बी बीटेक या आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आपने टाटा इंस्टीट्यूट या जेएनटी टाटा टेक्निकल इंस्टीट्यूट वगैरह भी है, वहाँ से भी अगर आपने किया हुआ है इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स टाइप से, तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। थोड़ा सा और एक क्राइटेरिया रखा गया है, अगर आप मान लीजिए परसुइंग कैंडिडेट हैं, अभी पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपकी जो डिग्री है वो 31 अगस्त 2023 तक क्लियर होनी चाहिए। मतलब 31 अगस्त तक एकदम आपका डिग्री क्लियर होनी चाहिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, ध्यान दीजिएगा, वीडियो पूरा जरूर देखिएगा।
ठीक है। अब बात करेंगे, आ, ये तो आपको समझ में आ गया होगा एजुकेशन की बात। आ, कुछ कुछ इसमें और भी क्राइटेरिया रखा गया है। जैसे अगर जनरल कैटेगरी की बात करेंगे, चाहे मेल हो, आ, मेल कैंडिडेट, कम से कम आपके लिए 60% एग्रीगेट होना चाहिए, आ, मतलब आपके एजुकेशन में 60% एग्रीगेट आपका होना चाहिए, खास करके लड़के ध्यान दीजिएगा। जनरल में एस सी एस टी बात करेंगे 50% उनके लिए होना चाहिए, मतलब आपका एग्रीगेट 50% आपके एजुकेशन में होना चाहिए। अगर लड़कियों की बात करेंगे तो लड़कियों के लिए 55% एग्रीगेट आपका होना चाहिए आपके एजुकेशन में। उसी तरीके से अगर ट्रांसजेंडर की बात करेंगे तो उनके लिए भी 55% आपका एग्रीगेट होना चाहिए। तो ये आपको एजुकेशन समझ में आ गया होगा, यहाँ से आपको अपनी एक छोटी सी एलिजिबिलिटी पता लग गई होगी। आगे बात कर लेते हैं एज की। एज बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा टाटा कंपनी जो है अपने एम्प्लॉय वार्ड को फेवर करती है, तो यहाँ एम्प्लॉय वार्ड और ऑल ओवर इंडिया की भर्ती निकाली गई है, तो थोड़ा सा समझिएगा। और जनरल कैंडिडेट खास करके जो ऑल ओवर इंडिया से आवेदन करेंगे, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वगैरह को छूट नहीं मिलता है, क्लियर रहिएगा। आपको जनरल में ही फॉर्म को अप्लाई करना होगा। तो उनके लिए जो डेट ऑफ बर्थ है 1 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर के 1 जनवरी 2006 के बीच में अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है और आप ये एजुकेशन फुलफिल कर लेते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, एक बार फिर से जनरल कैटेगरी में, और चाहे वो मेल हो फीमेल हो, सभी के लिए 1 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे से लेकर के 1998 से लेकर के 1 जनवरी 2006 के बीच में होना चाहिए। अगर आप एस सी, एस टी और ट्रांसजेंडर कैंडिडेट हैं तो आपके लिए जो डेट ऑफ बर्थ है आपको 3 साल की छूट दी जा रही है, तो 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर के 1 जनवरी 2006 के बीच में होना चाहिए S C, S T transgender का। ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद मैंने आपको बताया एम्प्लॉय वार्ड को या एम्प्लॉय रिलेशनशिप, जैसे आपके दामाद, बेटा, बेटी या पति पत्नी, जिस तरीके से रिलेशनशिप होता है, अगर आपका रजिस्टर्ड रिलेशनशिप है, आपके घर से कोई काम करते हैं तो आप एम्प्लॉय वार्ड में आएंगे, तो यहाँ पर उनको एज में छूट दी गई है। ध्यान दीजिएगा, इनके लिए एज है 1 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे, मतलब अगर इसके मुकाबले बात करें तो 5 साल की छूट इनको दी जा रही है, मतलब ओवर एज वाले भी आवेदन करेंगे 1 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर के 1 जनवरी 2006 के बीच में, मतलब ये मिनी सबसे लास्ट कट ऑफ है और यहाँ पर आपका हेर फेर हो गया है, तो आपको एज समझ में आ गया होगा, क्लियर होंगे। आगे थोड़ा सा फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करेंगे तो बेसिक बेसिक जो हाइट वगैरह मांगा गया है वो जेन्युइन हाइट है। हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, वजन जो है 45 किलो लड़कों को होनी चाहिए, लड़कियों के लिए 40 किलो होना चाहिए। आई साइट अगर छः बाई छः है, ग्लास के साथ भी है तो भी बेस्ट है, आप आवेदन बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ से आपको पूरी क्राइटेरिया समझ में आ गई होगी। ये जो डेट था आप इंपॉर्टेंट था, इसको नोट डाउन करके रख लिए होंगे। आगे में एक और वीडियो मेरा इस पे आएगा, मैं फॉर्म भर के भी आपको दिखा दूंगा कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को भरना है। और एक चीज़ है, थोड़ी सी नाइंसाफ़ी हुई है, ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये फ़ी लग रहा है, जबकि अगर आप एम्प्लॉय वार्ड में हैं, आपके रिलेशनशिप में आपका कोई है तो उनको एक भी रुपया यहाँ पर फॉर्म फ़ी नहीं लगने वाला है। तो ऑल ओवर इंडिया पाँच सौ रुपये आपको देना पड़ेगा, ये आप क्लियर रहिएगा।
अगर आप फॉर्म को भर देते हैं, आपको एग्ज़ाम, एडमिट कार्ड सारा कुछ हो जाता है, ठीक है। अगर आप मान लीजिए सिलेक्शन जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले है सीबीटी। जी हाँ, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, ऑनलाइन के माध्यम से आपका सेंटर आएगा, आपको एडमिट कार्ड आपको निकालना पड़ेगा। अगर आपका एग्ज़ाम बढ़िया से जाता है, आप एग्ज़ाम निकाल लेते हैं, सीबीटी आपका पास हो जाते हैं, तो एक पर्सनल इंटरव्यू होगा जो कि आपको सेंटर दिया जाएगा, बुलाया जाएगा, वहाँ आपको इंटरव्यू देना है। उसके बाद आपका मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। मेडिकल यही सब चीज़ें चेक होगी इसमें, और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का मैंने आपको बताया कि परसुइंग वाले 31 अगस्त 2023 तक अगर आपके पास डॉक्यूमेंट आ जाता है तो आप ज्वाइनिंग कर सकते हैं। तो बेसिक बेसिक बात करें तो 31 अगस्त तक ज्वाइनिंग हो जाएगी, ठीक है, ये आप क्लियर रहिएगा। अगर आपकी ज्वाइनिंग होती है तो शुरुआत में 12 महीने की आपकी ट्रेनिंग होगी, ठीक है। हाँ, हर किसी को, चाहे वो एम्प्लॉय वार्ड हो, चाहे ऑल ओवर इंडिया हो, झारखंड, उड़ीसा, सभी के लिए 12 महीने की आपकी ट्रेनिंग होगी। अगर आप सक्सेसफुल ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं 12 महीने की, तो आप टाटा कंपनी या टाटा कंपनी के किसी को डिपार्टमेंट में परमानेंट एम्प्लॉय बन जाएंगे। जूनियर इंजीनियर का पद आपको दिया जाएगा अगर आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं। ये परमानेंट है, क्लियर रहिएगा, परमानेंट जॉब है। टाटा कंपनी या टाटा कंपनी के किसी भी अधिग्रहित कंपनी में आपको परमानेंट एम्प्लॉय दिया जाएगा जूनियर इंजीनियर के पद पर। अब इम्पॉर्टेंट है, अगर आप मान लीजिए जो 12 महीने की ट्रेनिंग यहाँ करेंगे वो उसके दौरान आपको पंद्रह हज़ार सैंतालीस रुपये सैलरी मिलेगी पर मंथ। अब सैलरी नहीं, स्टाइपेंड बोल सकते हैं। स्टाइपेंड आपको पंद्रह हज़ार सैंतालीस रुपये मिलेगी, और जिसमें आपको हॉस्टल प्लस खाना पीना ये भी आपको फ्री दिया जाएगा। तो भाई बहुत काम की बात है, बारह महीने का कहीं भी ट्रेनिंग कीजिएगा तो आपको इतना नहीं मिलता है। और इतना अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं, एक महीने का, बारह महीने, एक साल का कष्ट है पंद्रह हज़ार रुपये कंप्लीट करते हैं तो जूनियर इंजीनियर का सैलरी, ये हम नहीं कहेंगे, जो ज्वाइन करेंगे उनसे आप पूछ लीजिएगा कितना मिलता है। रहना, क्वार्टर, मेडिकल फैसिलिटी, हर चीज़ों की सुविधा टाटा कंपनी देती है। और इससे बेस्ट अपॉर्चुनिटी अगर प्राइवेट में मिले तो आप हमें ज़रूर बताइएगा, हम उस पर एक और वीडियो बनाएंगे। लेकिन हमारे हिसाब से अभी ये सबसे बेस्ट है। अगर आप जेट के थ्रू टाटा स्टील में घुसते हैं तो आगे आपका पोस्ट तो बढ़ती रहता है। और इसके बाद मेरा एक और वीडियो आएगा, आप उस पर देख सकते हैं कि मैं फॉर्म कैसे भरा हूँ, A to Z process step by step मैंने दिखाया फॉर्म को भरना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए ना तो करके रख लीजिए। आगे मैं सिलेबस भी दिखाऊंगा कि जेट का सिलेबस कैसा होता है, पिछले साल का एग्जाम पैटर्न कैसा था, दो चार सेट में आपको मैं प्रैक्टिस करवा दूंगा। उन सब चीज़ों को देख लीजिएगा क्योंकि समय बहुत कम है, दस फरवरी को ही एग्ज़ाम है। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर नए वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।